हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का आज की इंपॉर्टेंट मैथ की क्लास के अंदर। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं SSC CHSL pre exam 2022 को। आप सभी को बता दूं SSC CHSL pre exam 2022 जो है वो मार्च 2023 के अंदर 36 शिफ्ट में कंडक्ट करवाए गए थे। इन 36 शिफ्ट में से आज हम 9 मार्च 2023 को पहली शिफ्ट डिस्कस करने वाले हैं। पहली शिफ्ट के 25 मैथ के क्वेश्चन को जो है वो बेस्ट अप्रोच के साथ सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। कोशिश करेंगे कि हम हर एक क्वेश्चन में कम से कम समय लगाएं ताकि आने वाले एग्जाम्स में जब आप सॉल्व करने बैठे तो आपको भी कम से कम समय लगे। देखिए, मैथ के सेक्शन को 15 से 20 मिनट देने होते हैं। अगर आप इससे ज़्यादा दे रहे हैं तो मतलब आपकी जो है वो स्पीड मैथ के अंदर अच्छी नहीं है। ओके, इसलिए मैं कोशिश करूंगा हर एक क्वेश्चन के अंदर एक बेस्ट अप्रोच देने की, ताकि आप हर क्वेश्चन को कम से कम समय में सॉल्व कर सकें। और आप सभी को बता दूं, इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपको कंटेंट की पीडीएफ चाहिए तो सभी लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए टेलीग्राम लिंक से जुड़ जाइए। ठीक है, उस टेलीग्राम से ग्रुप से जुड़ने के बाद आपको क्या मिल जाएगा, रोज का रोज पीडीएफ मिल जाएगा। ठीक है, जो भी वीडियो आएगा उसका लिंक आप सभी को मिल जाएगा। ठीक है, जो भी कंटेंट से रिलेटेड अन्य पीडीएफ अपलोड की जाती हैं वो भी आपको वहां पर मिल जाएंगी। एक चीज़ आप लोगों को स्पेशल बताना चाहूँगा, थोड़ा सा अभी आपको राइटिंग के अंदर कंप्रोमाइज़ करने पड़ेगा, क्योंकि अभी जो मेरे पास राइटिंग पैड है भाई बहुत अभी छोटा है, इसलिए मैं पूरी कोशिश करूंगा आपको क्लियर एंड साफ लिखने की। लेकिन जैसे जैसे आगे क्लास बढ़ेगी आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे, वैसे मैं जो है वो राइटिंग पैड को भी इम्प्रूव कर लूँगा। ओके, चलिए क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। ये क्वेश्चन कहता है कि एक पहिए की त्रिज्या जो है वो 14 सेंटीमीटर है, तो 10 चक्कर में जो है वो कितनी दूरी तय करेगा। देखिए, हम सबसे पहले एक सर्कल लेते हैं। सर्कल से हमें अच्छी तरीके से समझ आएगा कि आखिर ये क्वेश्चन जो है वो किस टाइप का है। देखिए, सपोज ये हमने सर्कल लिया। जब एक सर्कल जो है वो अपनी दूरी तय करता है, ऐसे दूरी एक चक्कर लगाएगा, तो ये वाली जो परिधि है ना, यही घूमकर तो ये वाला, सॉरी, ये जो परिधि है ना, यही एक चक्कर पूरा घुमा के यहाँ तक लेके आएगी। तो ये जो परिधि है इसका फॉर्मूला क्या मैंने आपको बताया था, टू पाई are है ना, इसका फॉर्मूला मैंने आपको टू पाई आर बताया था। तो ये वाली जो आपकी दूरी है ये भी क्या हो जाएगी, टू पाई आर हो जाएगी एक चक्कर में। हमें कितने चक्कर लगाने, हमें दस चक्कर लगाने हैं। जब आपको दस चक्कर लगा देंगे तो आप क्या करेंगे, ये दूरी आपकी निकल के आ जाएगी। ठीक है, तो हम इसको फॉर्मूले के अंदर पुट करते हैं। तो पाई का मान रख देते हैं बाईस बटे सात, ठीक है, और आर का मान रखते हैं जो कि आपकी त्रिज्या दे रखी है चौदह, ठीक है, और उसके बाद कितने चक्कर, हम दस चक्कर लगा रहे हैं। ठीक है, तो अब हम इसे अगर काटेंगे तो सात जो है ये चौदह के साथ दो बार जाएगा, तो बाईस दूना चवालीस दूना अट्ठासी और एक जीरो, आठ सौ अस्सी सेंटीमीटर जो है आप क्या दस चक्कर में ये दूरी को कंप्लीट करेंगे दस चक्कर में। तो राइट आंसर जो है आपका 880 सेंटीमीटर इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ओके।
होप सो ये जो राइटिंग मैं आपको लिख रहा हूँ, ये राइटिंग जो है आपको क्लियर नजर आ रही होगी। थोड़ा सा आपको जो है वो मैनेज करना पड़ेगा जब तक जो है वो राइटिंग पैड इंप्रूव नहीं हो जाता। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कहता है कि a plus B plus C बराबर जीरो है तो a cube b cube c cube minus three A B C का मान बताइए। देखिए a cube b cube plus c cube minus three A B C का जो पूरा फॉर्मूला होता है वो ये फॉर्मूला होता है। जब आप a plus B plus C की वैल्यू जीरो पुट कर देंगे तो इसके साथ कुछ भी गुणा हो, एनीथिंग एल्स कुछ भी गुणा हो, वो क्या बन जाएगा, वो जीरो बन जाएगा। इसलिए a cube b cube plus c cube minus three A B C का मान जो हो जाएगा वो जीरो हो जाएगा। ठीक है, सी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। बस आपको अगर फॉर्मूला पता है तो आप सिर्फ इसे पांच सेकंड में इस क्वेश्चन को कर सकते हैं, सिर्फ ओनली ऑन फाइव सेकंड में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि sec theta plus tan theta बराबर पांच है तो sec theta minus tan theta का मान बताइए। देखिए मैंने आपको बताया कि था कि जब sec theta plus tan theta आए तो अगर ये पी है तो जब ये माइनस में आएगा sec theta minus tan theta तो ये क्या हो जाएगा, वन अपॉन पी हो जाएगा। ओके, तो p की वैल्यू पांच दे रखी है तो वन अपॉन पी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन बाई फाइव हो जाएगी। राइट आंसर आपका ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। A is the right answer of this question. अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। अगला क्वेश्चन जो है वो आपका जो है वो पाई चार्ट पर बेस्ड एक क्वेश्चन है। कहा गया है कि नीचे दिया गया पाई चार्ट छह स्कूलों में, वो स्कूल है P Q R S T U में लड़कियों की संख्या को दर्शाता है। इन सभी छह स्कूलों में लड़कियों की जो संख्या है वो कितनी है, तीन हजार है। एक विशेष स्कूल में लड़कियों की, इन सभी छह स्कूलों में लड़कियों की कुल संख्या के प्रतिशत के रूप में दर्शाया गया। मतलब कह रहा है कि ये जो दर्शाया गया है चार्ट, ये परसेंट में दर्शाया गया है, तो उसी परसेंट के अकॉर्डिंग हमें बताना है कि पी और आर में कितनी लड़कियां हैं। देखिए पी जो है वो आपका कितना है, सत्रह परसेंट है। अगर आर की बात करेंगे तो हमारा कितना हो जाएगा, इकतीस परसेंट। सत्रह और इकतीस हमारा अड़तालीस परसेंट हो जाएगा। तो तीन हजार का जो अड़तालीस परसेंट होगा वही आपका क्या होगा, आंसर होगा। तो हम क्या करेंगे, इसको सॉल्व कर लेंगे। तीन हजार का कितना, फोर्टी एट परसेंट, तो हमारा कितना निकल आएगा, ये आपका दो जीरो से आपके जो है वो क्या हो जाएंगे, ये दो जीरो से दो जीरो चले जाएंगे। तो तीस का जब अड़तालीस से गुणा करेंगे तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, आपका आंसर आ जाएगा चौदह सौ चालीस। ठीक है, चौदह सौ चालीस इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। I hope कि आपको तीस का टेबल या फिर तीन का टेबल आपको आता होगा, अड़तालीस के साथ आप जो है आसानी से गुणा कर लेंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि उस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करिए जिसकी प्रत्येक भुजा की लंबाई तेरह इंच, पंद्रह इंच और चौदह इंच है। देखिए तीन प्रकार के जो है आपके जो है वो त्रिभुज के एरिया पूछे जाते हैं, तो तीनों प्रकार के बारे में पहले डिस्कस कर लेते हैं ताकि जो है आपको कोई दिक्कत ना हो आने वाले एग्जाम्स में जब आपको इसी टाइप के कोई नए क्वेश्चंस आए। देखिए पहला ट्रायंगल आपको ऐसा देखने को मिलेगा, ठीक है, दूसरा ट्रायंगल आपको इस टाइप का देखने को मिलेगा और तीसरा ट्रायंगल आपको किस टाइप का देखने को मिलेगा, इस टाइप का देखने को मिलेगा। ओके, हम देख लेते हैं तीनों ट्रायंगल में कौन कौन से फॉर्मूले लगते हैं। देखिए अगर आपका ये जो है वो राइट एंगल ट्रायंगल है तो राइट एंगल ट्रायंगल में जो है वो आपका फॉर्मूला लगता है one upon two base into height वाला फॉर्मूला, ये फॉर्मूला लगता है। लेकिन अगर यहाँ पर जो है भुजाएं जो हैं वो बराबर ना हो, भुजाएं जो हैं क्या हो, बराबर ना हो, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर हीरोज का फॉर्मूला लगाएंगे। कौन सा, हीरोज का फॉर्मूला लगाएंगे। लेकिन अगर जो है वो सभी भुजाएं बराबर हों तो कौन सा फॉर्मूला लगाते हैं, root three A square by four वाला फॉर्मूला लगाते हैं, जब हमारी भुजाएं त्रिभुज की सारी बराबर हों। तो देखिए यहाँ पर ना ही ट्रिपलेट बन रहा है, अगर ट्रिपलेट बन रहा होता तो हम one upon two base into height right angle वाला फॉर्मूला लगा देते। अगर हमारी भुजाएं सारी त्रिभुज की बराबर होती तो root three A square by four लगा देते। लेकिन हमारे पास क्या है, हीरोज का फॉर्मूला अब हमें लगाना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि हमारे पास जो है वो भुजाएं जो हैं वो डिफरेंट डिफरेंट हैं। चलिए हीरोज का फॉर्मूला अब हम देखेंगे कि हीरोज का फॉर्मूला कैसे लगता है। हीरोज के फॉर्मूला की बात करेंगे तो आप सभी को पता है हीरोज का फॉर्मूला होता है एस, ठीक है, S minus A into S minus B, okay, और फिर क्या होता है एस माइनस सी। ये होता है हीरोज का फॉर्मूला। अब हीरोज के फॉर्मूले में आपको ये वैल्यू पुट करनी है। अब कहेंगे सर एस क्या है, एस तो जो होगा वो तीनों भुजाओं को जोड़ने के बाद उसको आधा करने पर हमारा एस निकलता है, ठीक है। तो हमारा तेरह पाँच अठारह दस अट्ठाईस, अट्ठाईस चार बत्तीस दस बयालीस, बयालीस जो है वो टोटल हो जाएगा और बटा दो करेंगे तो हमारा एस क्या निकल के आ जाएगा, इक्कीस निकल के आ जाएगा, ओके। तो 21, अब क्या करेंगे, एस में से पहली भुजा को माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, 21 में से जब 13 को माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास, 21 में से जब 13 को माइनस करेंगे तो हमारे पास 8 आ जाएगा, ओके। उसके बाद जब 21 में से बी भुजा मतलब 15 को माइनस करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा, 6 आ जाएगा। उसके बाद अगर हम एस में से 14 को माइनस करेंगे, मतलब 21 में से 14 को माइनस करेंगे तो हमारे पास कितना निकल के आएगा, 7 निकल के आएगा। जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो सात त्रि इक्कीस, यहाँ से हमारा क्या निकल के आएगा, एक तो 7 निकल के वापस आएगा बाहर, एक आठ दूनी सोलह, एक चार निकल के बाहर आएगा और एक तीन निकल के बाहर आएगा। तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा सात चक्कू अट्ठाईस, अट्ठाईस तीन चौरासी, आपका जो है वो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चौरासी मतलब ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, ओके। होप सो ये क्वेश्चन बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, पी का 20%, क्यू का 40% और क्यू के 80% के बराबर है। जब हम पी के 20%, क्यू के 40% को जोड़ते हैं तो जो परिणाम आता है वो क्यू का 80% आता है। बाद में उसे ने कहा है कि पी और क्यू का कितना परसेंट है, तो हम पहले क्या करेंगे, पी और क्यू का रेशो निकालेंगे। पी क्यू का रेशो निकालने के लिए जो पहले पार्ट में कहा गया वो करिए, पी का 20% इसको प्लस करेंगे क्यू के 40% के साथ।
और जब जोड़ देते हैं तो परिणाम हमारा क्या निकलता है, क्यू का अस्सी परसेंट निकलता है। ओके, तो पी का ट्वेंटी परसेंट बराबर, जब ये क्यू का चालीस परसेंट पी के क्यू अस्सी परसेंट के साथ माइनस होगा तो हमारा इधर भी क्या आ जाएगा, क्यू का चालीस परसेंट आ जाएगा। ओके, तो अगर रेशियो की बात करेंगे, अब रेशियो निकालने के लिए हम इसको काट लेते हैं। देखिए हंड्रेड से हंड्रेड चला गया, बीस का एक और बीस दूना चालीस, तो पी क्यू का जो रेशियो आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, पी क्यू का रेशियो आ जाएगा हमारा दो अनुपात एक। अब देखिए क्या कह रहा है, पी जो है वो क्यू का कितना परसेंट है, क्यू जो का होता है वो नीचे आता है, का वाला एक है और पी कितना है दो, और आप परसेंट में कन्वर्ट करने के लिए हंड्रेड कर देंगे तो हमारा आंसर जो आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, दो सौ परसेंट हमारा बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। Okay, दो सौ percent is the right answer of this question. Okay, चलिए हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। अब अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। अगला क्वेश्चन कहता है कि यदि अंकित मूल्य का दो बटा पाँच परसेंट और क्रय मूल्य का पाँच बटा आठ परसेंट के बराबर है तो छूट प्रतिशत क्या होगा। देखिए छूट का मतलब क्या होता है कि पाँच से चार होगा तभी आप कहेंगे ना कि छूट है, ऐसा तो है नहीं पाँच से छः हो जाएगा तो आप कहेंगे छूट है, तो यहाँ तो प्रॉफिट हो जाएगा ना, यहाँ पर डिस्काउंट यानी यहाँ पर डिस्काउंट छूट आपको मिलेगी। तो वही चीज़ आपको सीधे डायरेक्ट करनी है बिना किसी डाउट के। आप क्या करेंगे, दो बटा पाँच लिखेंगे, ठीक है, और बराबर करेंगे पाँच बटा आठ के, कुछ नहीं लिखेंगे, मार्क प्राइस सेलिंग प्राइस कुछ नहीं लिखेंगे, डायरेक्ट करेंगे आठ दूनी सोलह बराबर पचम पच्चीस। तो यहाँ पर छूट निकाली है तो छूट का मतलब है कि आपसे पच्चीस से जो है वो सोलह हुआ है ना, कितने का लॉस हुआ है, नौ का लॉस हुआ है, नौ का डिस्काउंट दिया गया है और इंटू हंड्रेड, पच्चीस से कटेगा पच्चीस चक्कू सौ, नौ चौकू छत्तीस, छत्तीस परसेंट आपका जो है आपका क्या हो जाएगा, छूट हो जाएगी थर्टी सिक्स परसेंट। राइट आंसर आपका सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इसी तरीके से इन क्वेश्चंस को करते रहिए। मैं कह रहा हूं कि जितनी भी प्रैक्टिस करवाऊंगा सारे सेट आपको सॉल्व करवाऊंगा, ठीक है, और सारे सॉल्व सारे जो है सेट सॉल्व करने के बाद आपको खुद कॉन्फिडेंस आने लगेगा कि हाँ वाकई मेरे से क्वेश्चन बनने लगे हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, कहा गया निम्नलिखित आयचित्र कक्षा दस के छात्रों को अंक दर्शाता है। ये जो आपका आयचित्र है, मतलब ये जो आपका डायग्राम है, इसके अंदर जो अंक दर्शाए गए हैं वो कक्षा दस के छात्रों के दर्शाए गए हैं। ओके, उसके बाद इसने कहा कि कुल छात्रों में कितने प्रतिशत जो है वो साठ परसेंट से अधिक है। कुल छात्रों का कितने परसेंट जो है वो, कुल छात्र जैसे सपोज करिए पच्चीस हैं और यहाँ पर पाँच है, तो उसका परसेंट आपको निकालना है कुल छात्र में से कितने साठ परसेंट से अधिक हैं। ओके, चलिए निकालते हैं। यहाँ पर कुल छात्र कितने हैं, देखिए दो दो चार, बारह चार सोलह, सोलह पाँच इक्कीस, इक्कीस और बीस इकतालीस, नौ पचास। टोटल छात्र हमारे पास कितने हैं, पचास हैं। ओके, और साठ परसेंट से अधिक कितने हैं, साठ परसेंट से अधिक ये वाला है, पच्चीस नौ कितना हो जाएगा, चौंतीस। ओके, चौंतीस का जो है वो हंड्रेड परसेंट आपका कितना हो जाएगा, पचास से कटेगा दो बार।
चौंतीस दूना अड़सठ, तो अड़सठ परसेंट जो है आपका आंसर आ जाएगा। कहाँ पर है अड़सठ परसेंट? ये देखिए सी ऑप्शन के अंदर अड़सठ परसेंट आपका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, एक वृत्त की जीवा जो है वो तीस सेंटीमीटर है और उसकी त्रिज्या सत्रह सेंटीमीटर है, तो केंद्र से दूरी आपको बतानी है। हम पहले सर्कल लेते हैं। देखिए जब आप ये सर्कल लेंगे, सर्कल के अंदर जीवा कितनी बताई गई है, जीवा की बात करेंगे तो हमारी जीवा जो है वो है तीस सेंटीमीटर, ओके, और ये हमारा हो जाएगा केंद्र, ये हमारा केंद्र हो जाएगा, ओके। अब केंद्र से जो है आप सभी को पता है कि जब आप सेंटर पे ऐसे डालते हैं तो क्या होता है कि ये जो आपका तीस सेंटीमीटर जीवा थी ये आपकी क्या बन जाएगी, पंद्रह पंद्रह बन जाएगी, ओके। और त्रिज्या उसने बोल रखा है कि त्रिज्या जो है इसकी कितनी है, त्रिज्या इसकी सत्रह है, ओके। तो ट्रिपलेट आपने सुना होगा पाँच सॉरी आठ पंद्रह और सत्रह, ये ट्रिपलेट आपने पढ़ा है ना। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये आठ हो जाएगा, आठ पंद्रह सत्रह। और हमसे पूछा क्या, हमसे पूछा तो केंद्र से जीवा के बीच की दूरी ही पूछा है ना, तो आपका राइट आंसर जो है वो आठ सेंटीमीटर हो जाएगा, ओके। केंद्र से जीवा के बीच की दूरी, जीवा के केंद्र से दूरी पूछी गई है, तो यहाँ से यहाँ की आपकी दूरी जो हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी, आठ सेंटीमीटर हो जाएगी। तो आठ सेंटीमीटर इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि टीना अकेले बारह दिनों में कर सकती है, मीना अकेले उसी काम को पंद्रह दिन में कर सकती है। टीना और मीना ने अट्ठारह हजार रुपए में इस कार्य का करने का फैसला किया, तो मीना को किसी धन कितनी धनराशि प्राप्त होगी। सबसे पहले बात, टीना ने इस काम को कितने दिन में किया है, बारह दिन में किया है, और मीना ने इसी काम को किया है पंद्रह दिन में। इनका जो एलसीएम आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, साठ आ जाएगा। इनकी इफिशियंसी की बात करेंगे तो बारह पंचे साठ, टी की जो है इफिशियंसी, टीना की इफिशियंसी पाँच आ जाएगी, और पंद्रह चक्कू साठ, और मीना की इफिशियंसी कितनी हो जाएगी, चार हो जाएगी। तो इसी इफिशियंसी के बराबर हम कर देंगे अट्ठारह हजार, क्योंकि टाइम इंटू इफिशियंसी ही तो हमारा क्या होता है, वर्क के बराबर होता है, उसको जो मनी मिलता है वो इफिशियंसी के बराबर मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पर पाँच चार नौ रेशो बराबर कितना हो गया, नौ रेशो बराबर यहाँ पर अट्ठारह हजार दे रखा है, एक रेशो बराबर हमारा कितना हो जाएगा, दो हजार हो जाएगा, ठीक है। तो एक रेशो बराबर दो हजार है, तो मीना का पूछा है राशि, तो मीना तो चार रेशो है, चार दूनी आठ हजार रुपए मीना को मिलेंगे, ठीक है। और टीना का रेशो पांच है तो इसको दस हजार रुपए मिलेंगे, ओके। तो हमसे पूछा किसके बारे में, हमसे पूछा गया कि मीना को कितनी राशि मिली है, तो मीना को आठ हजार रुपए मिले हैं। राइट आंसर आपका डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि नीचे दिया गया दंड आलेख पांच कंपनियों जे के एल एम एन की बचत के व्यय को दर्शाता है। सभी कंपनियों की औसत बचत और सभी कंपनियों के औसत व्यय का कितना परसेंट है। देखिए सबसे पहले आप पढ़िए कि नीचे बेस में क्या आएगा, ऊपर क्या आएगा, नीचे क्या आएगा, और फिर परसेंट लगाने के बाद क्या परसेंट निकलेगा। सबसे पहले अगर आपने ये चीज पढ़ ली तो आप क्वेश्चन को आधा वहीं पर सॉल्व कर लेते हैं। देखिए लिखा है कि सभी कंपनियों की औसत बचत जो है कंपनियों के औसत व्यय का कितना परसेंट है, कंपनियों के औसत व्यय का मतलब यहाँ पर जो है आपका एक्सपेंडिचर आएगा और यहाँ पर आपका सेविंग आएगा, फिर आपका परसेंट निकलेगा। चलिए तो एक्सपेंडिचर और सेविंग निकाल लेते हैं। सबसे पहले हम सेविंग को निकालते हैं, बचत को निकालते हैं। बचत कितनी है? बचत है छः छः सौ, सोलह सौ, बाईस सौ हो गया, बाईस बारह कितना हो गया, बाईस बारह बत्तीस, चौंतीस सौ, चौंतीस छः चालीस और चालीस आठ अड़तालीस। ये आपका जो हो गया सेविंग जो हो गई आपकी कितनी हो गई, अड़तालीस सौ हो गई। ओके, उसके बाद आपका एक्सपेंडिचर कितना हो गया, एक्सपेंडिचर की बात करेंगे तो एक्सपेंडिचर जो आपका हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, दो सौ, आठ सौ, हज़ार, सोलह सौ, सोलह चार दो हज़ार और दो हज़ार चार हज़ार। आपका चार हज़ार क्या हो गया, आपका जो हो गया एक्सपेंडिचर हो गया। अगर इनके एवरेज की बात करेंगे तो इसके नीचे भी पाँच से गुणा कर देंगे, इसके नीचे भी पाँच से गुणा कर देंगे और अब इनके रेशो निकाल लेंगे। रेशो निकालेंगे तो देखिए पाँच से तो पाँच कट जाएगा, दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, आठ छंग अड़तालीस और आठ पंच चालीस। तो हमारा जो सेविंग है वो छः रेशो है और एक्सपेंडिचर हमारा पाँच रेशो है। तो हमसे क्या बोला गया, जैसा कि मैंने यहाँ पर आपको बताया था कि आपको कहाँ पे क्या रखना है, आपको रखना है, आपको एक्सपेंडिचर नीचे रखना है छः, सॉरी एक्सपेंडिचर हमें नीचे रखना है। तो एक्सपेंडिचर नीचे रखने के लिए हम क्या करेंगे, पाँच बटा छः इंटू हंड्रेड। ओके, क्योंकि यहाँ पर कंपनी के औसत व्यय का पूछा गया है तो क्या हो जाएगा, ये कट जाएगा बीस से और बीस छक्का एक सौ बीस, आपका एक सौ बीस परसेंट आपका राइट आंसर आ जाएगा इस क्वेश्चन का। ओके, ठीक है, इस क्वेश्चन को एक बार दोबारा पढ़ो। देखो लिखा कि सभी कंपनियों के औसत बचत, सभी कंपनियों के औसत व्यय का, तो औसत व्यय का, व्यय जो का होता है वो नीचे आता है, एक्सपेंडर एक्सपेंडिचर का का है ना, तो पांच नीचे, हमारा एक्सपेंडिचर जो था वही तो हमारा पांच नीचे आया है और जो हमारी सेविंग थी वही हमारा ऊपर रखा गया है। तो राइट आंसर हमारा 120% इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखिए, ये बोर्डमॉस का क्वेश्चन है और I hope BODMAS को आप लोग जो है वो सही से सॉल्व कर लेंगे, इसको मुझे ना सॉल्व करवाना पड़े तो बात अच्छी बनेगी। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। ये क्वेश्चन कहता है कि 30 छात्रों की औसत आयु पाँच पंद्रह वर्ष है, ठीक है, या देखा गया कि औसत आयु की गणना करते समय एक छात्र की औसत आयु 9 के बजाय 15 लिख गई। मतलब लिखनी थी हमें नौ, नौ वर्ष, लेकिन हमने क्या लिख दिया 15 वर्ष। हमने कितना ज्यादा लिख दिया, हमने 6 वर्ष अधिक लिख दिया। तो ये जो 6 वर्ष अधिक है ना, उसे क्या करना है, सभी से माइनस करना है। तो कितने लोगों में माइनस होगा, 30 लोगों में। तो छः कम छः, छः पंचे तीस, एक बटा पाँच कितना होता, पॉइंट बीस परसेंट। तो ये जो पॉइंट बीस परसेंट है यही तो पूरे एवरेज में जो है वो एक्स्ट्रा है। तो हम पूरे एवरेज में क्या करेंगे, इसको एक्स्ट्रा माइनस कर देंगे। 15 में से पॉइंट आठ जाएगा तो कितना हो जाएगा आपका, सॉरी 15 में से पॉइंट बीस जाएगा तो हमारा चौदह पॉइंट आठ बचेगा आंसर। राइट आंसर हमारा चौदह पॉइंट आठ हो जाएगा। ठीक है, बिल्कुल आसानी से सॉल्व किया जा सकता है इन क्वेश्चंस को। अगला क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि एक कार एक समान गति से 60 किलोमीटर की दूरी तय करती है। यदि कार की गति 8 किलोमीटर घंटा बढ़ा दी जाती है तो समान दूरी तय करने में दो घंटे कम समय लगता है, तो वास्तविक गति बताइए। देखिए टाइम डिफरेंस पर बेस्ड ये क्वेश्चन है। टाइम डिफरेंस पर बेस्ड क्वेश्चन का मतलब है कि डिस्टेंस आपकी कितनी दे रखी है, 60 दे रखी है। इनिशियल स्पीड हमें पता नहीं है तो हम एक्स मान लेते हैं, और फाइनल स्पीड क्या है, एक्स प्लस आठ, बढ़ी हुई स्पीड क्या है, एक्स प्लस आठ हो जाएगी। ओके, और इन स्पीड का जो डिफरेंस है वो कितना हो जाएगा, आठ किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा। अगर टाइम डिफरेंस की बात करेंगे तो हमारा टाइम डिफरेंस कितना आ जाएगा, दो घंटे आ जाएगा। अगर हम इसको काटेंगे तो काटने से हमें क्या हो जाएगा, दो से ये हो जाएगा तीस, ठीक है, आधा हो जाएगा, और ये बन जाएगा आठ तरीक चौबीस, दो सौ चालीस बराबर एक्स का एक्स से गुणा होगा तो एक्स स्क्वायर बन जाएगा और एक्स का आठ से गुणा होगा तो आठ एक्स बन जाएगा। ओके, अब हम इसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन में बदल लेते हैं, एक्स स्क्वायर प्लस आठ एक्स माइनस दो सौ चालीस। ओके, तोड़ना, तोड़ने का तरीका मैंने आप सभी को बताया, तोड़ना कैसे है, तोड़ना है इसको अगर गुणा करने पे 240 आना चाहिए और उनका डिफरेंस 8 आना चाहिए। तो यहाँ पर हम तोड़ेंगे 12 20 में इसको तोड़ेंगे। ओके, तो 12 दूनी 24 240 आ रहा है और इनका डिफरेंस आपका कितना आ रहा है, 8 आ रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर जो है आपका 12 तो प्लस का हो जाएगा और 20 आपका माइनस का हो जाएगा। तो राइट आंसर जो है वो हम कौन सा लेते हैं, हम प्लस वाला लेते हैं। तो आपका जो final speed sorry initial speed हो जाएगी वो 12 हो जाएगी, जैसा कि ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। Okay, A is the right answer of this question.
अगला क्वेश्चन कहता है कि एक व्यक्ति 25 परसेंट लाभ पर गेहूं को बेचता है, वह इसका विक्रय मूल्य 40 परसेंट कम कर देता है तो 25 परसेंट की हानि होती है, तो गेहूं का प्रारंभिक विक्रय मूल्य कितना होगा। देखिए पहले क्या हो रहा है, पहले हो रहा है आपकी हानि हो रही है, चार से तीन हो रहा है, ठीक है, सॉरी लाभ हो रहा है, पहले क्या हो रहा है, लाभ हो रहा है, चार से पाँच हो रहा है, बाद में कितना हो रहा है, बाद में हानि हो रही है, चार से तीन हो रहा है। तो आपने क्या किया, यहाँ पर जो है आपका जो एसपी है वो कितना, चालीस रुपए कम किया था ना, तो दो रेशियो कम हुआ है ना, तो दो रेशियो बराबर आपका चालीस हो गया, एक रेशियो बराबर कितना हो गया, बीस हो गया। ओके, तो हमसे प्रारंभिक विक्रय मूल्य पूछा, प्रारंभिक विक्रय मूल्य हमारा कौन सा था, प्रारंभिक विक्रय मूल्य ये था और सेकंड विक्रय मूल्य ये था। हमने प्रारंभिक विक्रय मूल्य के बराबर करना है, पांच रेशियो बराबर इसको पांच से गुणा कर देंगे तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा, सौ, बीस पच्चीस सौ रुपए। ओके, राइट आंसर आपका सौ हो जाएगा। क्लियर है? अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। अगला क्वेश्चन कहता है कि चवालीस इंटू बारह माइनस पच्चीस प्लस तेरह इंटू दस का मान बताना है। देखिए चवालीस इंटू बारह माइनस ब्रैकेट में पच्चीस प्लस तेरह इंटू दस। ओके, तो चवालीस का बारह से गुणा करेंगे, बारह चौको अड़तालीस, बारह चौको अड़तालीस, ये तो पाँच सौ अट्ठाईस आ जाएगा, माइनस तेरह धाम एक सौ तीस और प्लस पैंतीस एक सौ पचपन। ओके, तो इसका जो है माइनस करने पर हमारे पास कितना आ जाएगा, थ्री सेवेंटी थ्री इसका आंसर आ जाएगा। ओके, बिल्कुल बच्चों वाले क्वेश्चन पूछे गए हैं भाई, बिल्कुल बच्चों वाले क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखिए, कॉट वाई बराबर पाँच बटे बारह है तो कॉस स्क्वायर वाई का मान बताना है। सबसे पहले हम क्या लेंगे, एक ट्रायंगल लेंगे ताकि आपको समझ आ सके कि आखिर क्या हो रहा है इस क्वेश्चन के अंदर। हम ट्रायंगल लेंगे। चलिए, ट्रायंगल में कहा गया है कि कॉट वाई, सबसे पहले आपको ये लाल बटे कक्का मैंने पढ़ाया है, लाल बटे कक्का, ठीक है, लाल बटे कक्का पढ़ाया मैंने। तो लंब बटे आधार, यहाँ पर कॉट का कॉट क्या होता है, आधार बटे लंब होता है, ठीक है, आधार बटे लंब, तो आधार कितना हो जाएगा, आधार हमारा बारह हो जाएगा और लंब कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। तो पाँच बारह तेरह, कर्ण हमारा ट्रिपलेट के हिसाब से तेरह हो जाएगा। ओके, और अब हमसे पूछा कॉस स्क्वायर वाई की वैल्यू, कॉस क्या होता है, साइन कॉस, आधार बटे कर्ण, आधार हमारा हो गया बारह, ठीक है, और कर्ण हो गया तेरह और इसका स्क्वायर बोला है, ठीक है। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, बारह बारहवें एक सौ चवालीस बटे तेरह तेरहवें वन सिक्स नाइन। ओके, और हमारा ये ये आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि बत्तीस, चौंतीस, अट्ठाईस, इक्कीस और छब्बीस और एक्स का औसत जो है वो तीस है। कितनी टर्म है, एक दो तीन चार पाँच छः टर्म है। तो जो इनका ओवरऑल आ जाएगा एक सौ अस्सी आ जाएगा, छः तीन अठारह एक सौ अस्सी। अब इनको जोड़ लेंगे फिर हमारा एक्स निकल के आ जाएगा। देखिए छः एक सात आठ सात पंद्रह चार उन्नीस उन्नीस दो इक्कीस दो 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 चार दो छः तीन नौ तीन बारह तीन पंद्रह एक सौ इक्यावन, एक सौ इक्यावन आ गया। अब इनका जो डिफरेंस है वो कितना आ गया, इनका डिफरेंस हमारा उनतीस आ गया। जो x की वैल्यू है ना वो क्या है, वैल्यू उनतीस ही इसकी वैल्यू हो जाएगी। ओके, राइट आंसर आपका उनतीस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखिए क्या कहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है नीचे दी गई तालिका में पांच महीनों में दुकानदार P और Q द्वारा बेचे गए पेनों की संख्या को दर्शाता है। J1 कहता है, J1 कहता है कि P सभी पांच महीनों में P द्वारा बेचे गए पेनों की औसत, ठीक है, वो J1 है। और उसके बाद कहता है J2 कहता है कि सभी पांच महीनों में Q द्वारा बेचे गए पेन का औसत J2 है और हमें J1 J2 ही निकालना है। तो हम क्या करेंगे, अब J1 इसका औसत और इसका औसत निकालना है। तो औसत क्या निकालना, जब औसत बराबर निकालना होता है ना तो इनका जोड़ जोड़ना होता है बस। तो एक सौ अस्सी, एक सौ चालीस, दो सौ क्या होता है, दो सौ बीस हो जाएगा, दो सौ बीस और दो सौ बीस और चालीस दो सौ साठ। ओके, और बटे हमारा कितना हो जाएगा पाँच। ये एवरेज हो गया पी का। इसकी बात करेंगे तीस, तीस हो जाएगा, बीस और दस तीस, एक सौ बीस और तीस एक सौ पचास और छः पाँच ग्यारह, ये भी हमारा कितना हो गया दो सौ साठ बटे पाँच। तो हम पाँच को तो वैसे भी काट देते हैं, पाँच से पाँच कट गया तो हमारा जो हो गया वो दो सौ साठ एवरेज आ गया, दो सौ साठ बटे दो सौ साठ, one upon one. Right answer हमारा क्या हो जाएगा, एक हमारा बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ओके,
चौदह सौ रुपये में दो वर्ष के लिए दस परसेंट वार्षिक रूप से संयोजित ब्याज की दर चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा। देखिए जब यहाँ पर कंपाउंड इंटरेस्ट की बात करेंगे तो दस परसेंट जो है वो दो साल के लिए कितना परसेंट हो जाता है, इक्कीस परसेंट हो जाता है। ओके, और इक्कीस परसेंट को हम क्या करेंगे, चौदह हज़ार में से इक्कीस परसेंट ही हमारा क्या है, ब्याज है। तो हम चौदह इक्कीस परसेंट को निकाल लेंगे।
चौदह एकम चौदह, चौदह दूनी अट्ठाईस और एक कैरी था, यहाँ पर आ गया उनतीस, एक जीरो, उनतीस सौ चालीस आपका जो है वो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो आप सभी को मैंने बोला है कि देखिए जो 10 परसेंट होता है वो दो साल का कंपाउंड इंटरेस्ट 21 परसेंट बन जाता है, ठीक है। अगर 20 परसेंट होगा तो कंपाउंड इंटरेस्ट कितना बन जाता है, 44 परसेंट बन जाता है। ओके, तो इसी तरीके से सारे आपको कंपाउंड इंटरेस्ट के फॉर्मूले पता होने चाहिए परसेंटेज में कि 10 अगर 10 परसेंट है तो दो साल का कंपाउंड इंटरेस्ट 21 परसेंट हो जाता है, 20 परसेंट है तो दो साल का कंपाउंड इंटरेस्ट चवालीस परसेंट हो जाता है। ये बात आप सभी लोगों को पता होनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि एक जीवा एक्स वाई द्वारा वृत्त के केंद्र पर बनाया जाता है। पहली लाइन आपको पढ़िए, पहली लाइन यहाँ पर क्या कही गई, ये हमने एक सर्कल ले लिया, ठीक है, और उसके बाद सर्कल पे उसने क्या बोला है, एक जीवा बनाई जाती है। जीवा कहाँ से बनाई जाती है, एक्स वाई जो जीवा है वो वृत्त के केंद्र से बनाई जाती है, ठीक है। हमने केंद्र पर ये वृत्त की जीवा डाल दी। हमारा केंद्र क्या है, हमारा केंद्र भी यही है, ठीक है। तो केंद्र पे जब हम जीवा को डालेंगे तो हमारी जो ये जीवा होती है वो आधे आधे भाग में डिवाइड हो जाती है, और जीवा जो हमारी एक्स और वाई जो है वो कितनी दे रखी है, छत्तीस दे रखी है, तो अठारह हमारी ये हो जाएगी और अठारह ये हो जाएगी, ठीक है। यही हमारा सेंटर है और यही हमारी जीवा है, ठीक है। अब उसने क्या पूछा है, इस वृत्त की जो है वो त्रिज्या बतानी है। तो त्रिज्या सिंपल आपको पता हो गया, त्रिज्या ये हो गई अट्ठारह, बिल्कुल इसका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। तो इतने बेसिक बेसिक से क्वेश्चन आपसे पूछे गए।